हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस शानदार प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Magnet Brains. मैं हूं जीशान, आपका मैथ्स मेंटोर, और क्लास नाइन्थ आज अपन शुरू कर रहे हैं herons formula. ये है क्या चैप्टर? तो भाई आज का ये सेशन जो होगा ना, इसमें मैं आपको इस चैप्टर के Introduction के बारे में बताऊंगा और सबसे पहले हम Chapter Overview देखेंगे। Chapter Overview देखना इसलिए जरूरी होता है बच्चों <clears throat> कि आपको एक आइडिया मिल जाए कि सर इस चैप्टर में कितने दिन लग जाएंगे अपन को, या कितने सेशंस आएंगे सर इसमें, या कितना बड़ा चैप्टर है, क्या इसकी प्लानिंग कैसी है, शुरू कैसे करना है, एंड कैसे करना है, समझ में आ रही है बात? तो सर सबसे पहले हम देखेंगे इसका Chapter Overview और फिर हम चलेंगे इसके Introduction पे। इसका Introduction इतना बेहतरीन लेकर आया हूं ना भाई, मजा आ जाएगा तुम्हें। तुम खुद कहोगे कि हाँ सर ये है Introduction, literally this is the Introduction आपको जिसकी जरूरत है। तो सर शुरू करते हैं हम आज का session herons formula class 9th, बहुत इंपॉर्टेंट बट बहुत आसान चैप्टर, जल्दी से शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए Chapter Overview। <clears throat> ये जो वीडियो है ना, this is about Chapter Overview and Introduction, तो इसी वीडियो में अपन Introduction भी देख लेंगे, ठीक है। इसके बाद जो एक्सरसाइज वन, जो आपकी एक्सरसाइज वन है, एक्सरसाइज वन का मतलब है आपकी ncert में चैप्टर जो भी है ना उसकी एक्सरसाइज वन पॉइंट वन, ठीक है। तो एक्सरसाइज वन देख लेंगे अपन, एक ही सेशन में आ जाएगा, छह सात क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं है, तो इजीली अपन समझ लेंगे। फिर बच्चों उसके बाद एक्स्ट्रा क्वेश्चन प्रैक्टिस के कुछ पार्ट्स आएंगे, extra practice question part two है ना, ये भी देखेंगे अपन। एमसीक्यूज कराऊंगा भाई, असर्शन रीजन कराऊंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगा, वन शॉट रिवीजन कराऊंगा, ये सब कुछ आपको इस चैप्टर में मिलने वाला है दोस्त, ठीक है। तो बढ़िया से इस चैप्टर की ये प्लानिंग में लेकर आया हूं आपके सामने यार। इस प्लानिंग को जल्दी से लिख, लिख लो, मेरे हिसाब से तो तुम्हें पॉज करना चाहिए और लिख लेना चाहिए। जल्दी से इस प्लानिंग को लिख लो, मैं सामने से हट जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए कोई भी इंटरफेरेंस ना क्रिएट कर पाऊं, है ना। चलो जल्दी से लिख लो बॉय। चलिए तो सर आज आप Introduction में पढ़ाने क्या वाले हो? भाई मैं Introduction में आपको पढ़ाने वाला हूं कि herons formula आया क्यों, क्या जरूरत पड़ गई herons formula की, समझ रहे हो? herons formula होता क्या है, एकदम से सर ये कैसे उछल के आ गया, तो चलो बताता हूं, लेकिन उससे पहले अपन को ट्रायंगल्स की कुछ हिस्ट्री पढ़नी है। चलो पढ़ते हैं सर। Introduction. भैया ज्योमेट्री में ट्रायंगल होता क्या है? सर ट्रायंगल सबसे पहला पॉलीगॉन होता है और वो स्ट्रेट लाइन से स्ट्रेट साइड से जुड़ के बना होता, क्लोज्ड होता। जैसे मैंने बोल दिया बच्चा पॉलीगॉन, मैंने बोल दिया फर्स्ट पॉलीगॉन, मैंने बोल दिया फर्स्ट पॉलीगॉन। चैप्टर ट्रायंगल्स पढ़ा है ना अपन ने, उसी के अकॉर्डिंग भी बता रहा हूं मैं। फर्स्ट पॉलीगॉन है ट्रायंगल। अब जैसे ही पॉलीगॉन शब्द आ जाए बच्चों तो तुम्हारे दिमाग में एक चीज आ जानी चाहिए, क्या? पहली चीज क्लोज्ड होगा, दूसरी चीज स्ट्रेट लाइन से बना होगा, ठीक है। सर्किल भी तो भाई क्लोज्ड है, सर्किल भी तो क्लोज्ड फिगर है, पर पॉलीगॉन नहीं है क्योंकि ये स्ट्रेट लाइनों से नहीं बना है, ये कर्व से बना है, है ना। <clears throat> ओके, तो सर ज्योमेट्री में triangle is a close three dimensional figure, that is the first polygon. दूसरा लाइन, हम इस सेशन में पढ़ेंगे क्या? We are going to learn Heron's formula for class 9। Obviously class 9 के लिए हम herons formula पढ़ने वाले हैं, which is used to find the area of triangle. अब तुम कहोगे कि सर एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने का तो फॉर्मूला होता है half into base into height, तो हमें हीरोन्स की जरूरत क्यों पड़ गई? आप, आप पहली बात तो तुम्हारे दिमाग में एक चीज बन जानी चाहिए, herons formula एक ऐसा फॉर्मूला है जिससे ट्रायंगल का एरिया निकलता, बात खत्म, पहली लाइन क्लियर है। अब तुम्हारे दिमाग में एक चीज और क्लियर होनी चाहिए कि half into base into height सिर्फ यही एक लौता फॉर्मूला नहीं होता है ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए। ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए और भी फॉर्मूलेज होते हैं, पर अपन ने तो half into base into height ही जाना है। तो भैया एक चीज कंफर्म कर लो, दिमाग से निकाल के फेंक दो दैट वी हैव बहुत सारे फॉर्मूलेज जिनसे हम ट्रायंगल के एरियाज निकाल सकते हैं। बात समझ में आई? अलग अलग कंडीशन के लिए अलग अलग फॉर्मूलेज हैं। herons formula भी एक स्पेशल कंडीशन के लिए है। चलिए पढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं sir. You will also learn how Heron's formula is used to find the area of other polygons in detail. अरे वाह, ऑल्दो ये तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, बट मैं इसलिए लाया हूं कि तुम्हें समझ में आए कि हम हीरोन्स फॉर्मूले से क्वाड्रिलेटरल का फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं, हम हीरोन्स फॉर्मूले से पैरेललोग्राम का फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं, समझ रहे हो ना? पैरेललोग्राम का एरिया भी तुम herons formula से निकाल सकते हो, क्वाड्रिलेटरल का भी एरिया तुम herons formula से निकाल सकते हो, बड़े आराम से, जल्दी से समझाऊंगा तुम्हें, टेंशन ना लो। सर ये रही हमारी सबसे पहली स्लाइड। <clears throat> क्या है सर? ट्रायंगल। ज्यादा मैं तुम्हें पकाऊंगा नहीं इस चीज में, जल्दी से पढ़ लेते हैं। A plane closed figure polygon with three sides and three angles is called a triangle. कोई नई बात नहीं है, तुम जानते हो एक ट्रायंगल में तीन साइड्स होती हैं, तीन एंगल्स होते हैं, क्लोज्ड होता है, पॉलीगॉन होता है, प्लेन फिगर होता है, सीधी लाइनों से बना होता है, दैट्स इट। सर इसमें नया क्या है? अभी आएगा नया, टेंशन ना लो। ट्रायंगल के टाइप्स की बात करें अगर, ट्रायंगल के टाइप्स की बात, तो ट्रायंगल एक्चुअली देखो, ट्रायंगल में दो चीजें होती हैं, एक होता है एंगल, एक होता है साइड। बात सुनना, ट्रायंगल के अंदर एंगल्स होते हैं और साइड्स होती हैं, ठीक है। पहले लिखते हैं अपन साइड्स और फिर लिखते हैं बच्चों एंगल्स।
सर दो चीजें होती हैं ट्राइंगल के अंदर। अब मैं कहूँ टाइप्स ऑफ ट्राइंगल बताओ भाई, अब मैं कहूँ टाइप्स ऑफ ट्राइंगल बताओ दोस्त, तो तुम पता क्या करोगे, तुम कहोगे कि सर किसके हिसाब से बताऊँ, बताओ साइड्स के अकॉर्डिंग बताऊँ टाइप्स ऑफ ट्राइंगल्स या एंगल्स के अकॉर्डिंग बताऊँ। तो भैया यस, ट्राइंगल्स को क्लासीफाई हम कर सकते हैं, ट्राइंगल्स के टाइप्स हम बता सकते हैं, पर on the basis of something. किसके बेसिस पे, किसके बेसिस पे? चलो साइड्स के बेसिस पे बात करते हैं। सर साइड्स के अनुसार अगर बात कर ली जाए तो ये हैं वो ट्राइंगल्स, ये तीनों ट्राइंगल्स है। कौन है? एक होता है इक्विलेटरल ट्राइंगल। तुम्हें पता है जब किसी ट्राइंगल में तीनों साइड्स इक्वल हो जाएँ, this equal this equal this, तीनों साइड्स इक्वल हो जाए, वो इक्विलेटरल होता है। 7 centimetre 7 centimetre 7 centimetre, 10 centimetre 10 centimetre 10 centimetre. बात समझ में आ गई, क्लियर है ना? छोटी सी चीज है भाई, क्यों इस पे इतना बवंडर बनाना है ना। ठीक है सर। दूसरी चीज क्या है सर? दूसरी चीज sir isosceles triangle. Isosceles triangle, yes बिल्कुल सही कह रहे हो तुम। आइसोसेलेस ट्रायंगल में सर कोई दो साइड्स इक्वल होती हैं ट्रायंगल की। सर जैसे ये दोनों साइड्स इक्वल है, मान के चलो बच्चों ये 6 सेंटीमीटर, ये 6 सेंटीमीटर, ये 4 सेंटीमीटर, तो दोनों इक्वल हो गई ना दो साइड्स। बात समझ में आ रही है? यस सर। जब किसी भी <clears throat> ट्रायंगल्स में, जब किसी भी ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल होती हैं तो वो आइसोसेलेस कहलाता है। ठीक है सर। अच्छा सर, अगर मान के चलो किसी ट्रायंगल में एक भी साइड इक्वल ही ना हो, सब अलग अलग हो, उसको क्या बोलेंगे दोस्त? उसको बोलेंगे scalene triangle. What do we call it? उसको बोलेंगे स्केलिन ट्रायंगल। इस तरह से कुछ दिखेगा तुम्हें अजीबो गरीब सा, है ना। ये भाई साहब मान के चलो 2 सेंटीमीटर, ये भाई साहब मान के चलो 6 सेंटीमीटर, और लेट अस से ये अपनी 7 सेंटीमीटर। अलग ही अलग चल रहा है, अलग ही मेजरमेंट है, सबकी लेंथ अलग अलग है। तो सर ये होता है स्केलिन। और तुम्हें एक बात सच सच बताऊँ, सच सच बताऊँ, herons formula इस टाइप के ट्रायंगल्स का एरिया फाइंड करने के लिए बना है, स्केलिन के लिए। अब तुम कहोगे सर क्यों इक्विलेटरल का नहीं निकाल सकता क्या herons formula एरिया? बेटा herons formula इक्विलेटरल का एरिया भी निकाल सकता है, herons formula आइसोसेलेस ट्रायंगल का भी एरिया निकाल सकता है, लेकिन वो स्पेशली बनाया पता किस लिए गया? स्केलिन ट्रायंगल्स के एरिया को निकालने के लिए। क्या रीजन है कि उसको स्केलिन के लिए ही बनाया गया, मैं बताऊँगा आगे। सर अगर एंगल्स के हिसाब से बात करें कि ट्रायंगल्स कितने होते हैं, तो ट्रायंगल्स अगेन तीन टाइप के होते हैं। एंगल्स के हिसाब से बात कर लेते हैं सर। लो भैया एंगल्स के हिसाब से ये लिखा है एक्यूट एंगल, मतलब 90 से कम वाले एंगल। सर अगर किसी ट्रायंगल में, अगर किसी ट्रायंगल में तीनों एंगल्स 90 से कम हो, जैसे बच्चों ये 40 हो गया, बच्चों लेटर से ये 60 हो गया, और बच्चा ये हो गया 80, है ना। Sum of all the angles is 180, check कर लो 180 आएगा। सर ये सिक्स, ये 90 से कम, ये 90 से कम, ये 90 से कम, तो बच्चा ये क्या हो गया? This is an acute angled triangle. ये भी एक्यूट एंगल है, ये भी एक्यूट एंगल है, ये भी एक्यूट एंगल है। कोई भी ट्रायंगल जो एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल होने का क्लेम करे, समझ जाना उसके तीनों एंगल एक्यूट होंगे, दो या एक नहीं, तीनों ही एक्यूट होंगे। बात क्लियर है? तो सर पहला क्लियर हो गया acute angle triangle, yes sir बिल्कुल क्लियर है सर, ओके। दूसरा सर राइट एंगल ट्रायंगल, दोस्त गौर से सुनना, दोस्त गौर से सुनना, अगर कोई ट्रायंगल ऐसा है दोस्त जिसके अंदर एक 90 डिग्री का एंगल है तो वो राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। और सुन लो, किसी भी ट्रायंगल में एक से ज्यादा राइट एंगल नहीं आ सकते, एक से ज्यादा राइट एंगल नहीं आ सकते। तो सर फिर ये दोनों कैसे होंगे? सर ये दोनों फिर जो एंगल होंगे ना, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बच्चा, ये दोनों एक्यूट होते हैं। This is acute angle, this is acute angle and this is right angle. समझ में आया? राइट एंगल ट्रायंगल जो होता है उसमें एक राइट एंगल होता है और बाकी दो एक्यूट होते हैं। अब तुम ये मत कहना कि सर फिर तो इसमें दो एक्यूट होते हैं तो ये भी एक्यूट एंगल ट्रायंगल हुआ ना। एक्यूट एंगल ट्रायंगल में तीनों एक्यूट चाहिए होते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल में सिर्फ एक राइट एंगल चाहिए होता है और बाकी दो एक्यूट हो जाते हैं। ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में सिर्फ एक ऑब्ट्यूज एंगल होता है, बाकी दो एक्यूट हो जाते हैं। ऑब्ट्यूज क्या होता है दोस्त? 90 से बड़ा, जैसे मान के चल ये बनाया मैंने, ये 120 डिग्री बना दिया, ये क्या है सर? ऑब्ट्यूज एंगल है, 90 से बड़ा है, 180 से छोटा है। ऑब्ट्यूज एंगल क्या होता है? 90 से बड़ा, 180 से छोटा। समझ में आ रहा है? 120 90 से बड़ा और 180 से छोटा है ना बॉस। सर एक एंगल ऑब्ट्यूज आ गया, ये ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल हो गया। सर फिर ये कैसे होंगे ये दोनों एंगल? बच्चों ये भी एक्यूट होगा 90 से कम और ये भी एक्यूट होगा 90 से कम। बात समझ में आ गई? पर सर ये पढ़ा क्यों रहे हो यार? सिंपल सी बात है, कोई चीज भी जब पढ़ते हैं ना तो उसकी हिस्ट्री जानो यार, है ना। किसी से लड़ने जा रहे होते हैं, खैर लड़ाई तो नहीं करनी चाहिए, तो उसकी हिस्ट्री जानते हैं पहले कि यार ये पावरफुल तो नहीं है, इसकी पहुँच कहाँ कहाँ तक है। ऐसे ही जब चैप्टर हीरोन्स पढ़ ही रहे तो Heron's is actually about triangles, तो ट्राइंगल्स का भैया थोड़ा सा देख लो ना introduction. पानी पी लेता हूं एक घूंट, जस्ट गिव मी 10 सेकेंड्स, फिर अपन शुरू करते हैं, ठीक है। चलो भाई आगे चले, इरेज कर देते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर कह रहा हूं यार, क्वेश्चन ही क्वेश्चन वाला। ओके सर, हमारा एक मिथ है, मिथ कि हमको तो एरिया ऐसे ही निकालना आता है, हमको तो एरिया ऐसे ही निकालना आता है। कैसे? Area is equal to half into base into height, ये लिखा हुआ है। ट्राइंगल का एरिया में ऐसे ही निकालना आता है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। लेकिन मेरी बात सुनना, एक मेरी बात सुनना गौर से, ठीक है? पढ़ो, ये पता कब कंडीशन, ये कब लग सकता है? सिर्फ दो कंडीशनों में लग सकता है ये, जब ट्राइंगल इक्विलेटरल हो या ट्राइंगल आइसोसेलेस हो। अच्छा, लग तो स्केलिन में भी सकता है, लेकिन स्केलिन में तुम्हें हाइट नहीं दी हो तब क्या करोगे? देखो सुनना, जैसे ये अपना इक्विलेटरल ट्राइंगल है, तीनों साइड्स इक्वल है, ठीक है। अब इसकी हाइट नहीं दी अपन को, अपन फिर भी इसकी हाइट निकाल सकते हैं। जी हाँ, अब मान के चलो ये आइसोसेलेस है, ये अपन को दी है सिक्स सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर और ये फोर सेंटीमीटर। सर बेस तो फोर सेंटीमीटर दी है, हाइट नहीं दी सर, अपन निकाल सकते हैं इसकी हाइट। अपन के पास फॉर्मूला है, अपने पास प्रोसेस है, अपने पास तरीके हैं। Yes we can calculate height. Height निकाली जा सकती है इसकी और इक्विलेटरल की। हाइट आ जाएगी तो बेस अपने पास है ही, बेस अपन फोर रखेंगे, हाइट अपन निकाल के यहां रख देंगे, half into base into height करेंगे, आंसर आ जाएगा। समझ में आया? लेकिन अगर, अगर ये कंडीशन मैं कहूं कि भैया स्केलिन में लगा दो, लो मैंने तुम्हें सिर्फ ये दिया थ्री सेंटीमीटर, फोर सेंटीमीटर और ये सिक्स सेंटीमीटर। अब मैंने तुमसे कहा इसका निकालो एरिया, इसी फॉर्मूले से half into base into height से नहीं निकलेगा बेटा, नहीं निकल पाएगा। मैं बताऊं क्यों? क्योंकि सर इसकी हाइट निकालने का कोई तरीका नहीं है, आप इसकी हाइट नहीं निकाल पाओगे। हाइट ऑफ इक्विलेटरल और हाइट ऑफ आइसोसेलेस निकालना मैं अभी सिखाऊंगा, टेंशन ना लो, उनकी हाइट निकल सकती है, पर एक स्केलिन ट्राइंगल जिसकी तीनों साइड्स अलग अलग होती हैं उसके लिए हाइट निकालना बड़ा ही प्रॉब्लमेटिक प्रोसेस होता है। ठीक है, समझ में आई बात? यस सर। तो सर यहां पर क्या लिखा हुआ है पढ़ो। In case of equilateral and isosceles triangle, if the length of the sides of a triangle are given, we use Pythagoras theorem in order to find the height of a triangle. हम हाइट निकाल सकते हैं सर किस चीज से? पाइथागोरस थ्योरम से। सर किस चीज से निकाल सकते हैं? पाइथागोरस थ्योरम से। ठीक है, तो सर ये हो गया अपना पाइथागोरस थ्योरम वाला सिस्टम। अभी बताऊंगा हाइट कैसे निकलेगी। सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ही क्वेश्चन निकल रहा है यार बॉस। ओके, तुम लोगों को एक बढ़िया चीज बताता हूं, सुनो। Sir area of equilateral triangle मैं यहां लिख देता हूं बच्चा। यार ये कलर मैच कर रहा है क्या इससे? नहीं, ये कलर मैच नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं। देखो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है बच्चों अंडर रूट थ्री <coughs> रट लेना बेटा, रट लेना, under root three upon four into side square, ये होता है। अब तुम कहोगे कि सर आप तो कह रहे थे कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का area half into base into height से निकाला जा सकता है। निकाल रहा हूं, सब्र रखो, निकाल रहा हूं। देखो मेरी बात सुनना गौर से, ठीक है बच्चों। एरिया का फॉर्मूला अपन यही लगाएंगे, don't worry at all. Half into base into height, अपन फॉर्मूला यही लगाएंगे और इस फॉर्मूले को लगा के अपन ये फॉर्मूला लाएंगे। देखो कैसे लाएंगे, देखना। सपोज हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया गया है, ठीक है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसकी ये साइड ए है, ये भी साइड ए है, ये भी साइड ए है, ए यूनिट्स, ए सेंटीमीटर, जो आपको कहना है आप वो कह सकते हो, ए है बस। तो सर यहां भी लिख देते हैं अपन ए, ठीक है, यहां भी लिख देते हैं सर ए, और यहां भी अपन लिख देते हैं ए। कोई समस्या नहीं। अब तुम एक चीज बताऊं, मेरी बात सुनना, आइसोसेलेस और इक्विलेटरल के लिए बता रहा हूं। जब तुम इक्विलेटरल ट्रायंगल से ऊपर की तरफ से बेस पर नीचे परपेंडिकुलर बनाओ ना, जब भी तुम परपेंडिकुलर बनाओ ना दोस्त, तो एक बात ध्यान रखना, जो लाइन ए ओ आ रही है ना वो मीडियन का भी काम करेगी। अब ये मीडियन क्या होता है? अरे भैया मीडियन का मतलब जो ए ओ आ रही है वो बेस को दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर देगी, दो इक्वल पार्ट्स में, तो बी ओ इक्वल सी ओ हो जाएगा। ये कब होगा? इक्विलेटरल में, अगर कोई परपेंडिकुलर बना रहा है तो। मैंने क्या बोला, जैसे इक्विलेटरल ट्रायंगल ये है अपने पास, अब मैं कहूं यहां से बेटा परपेंडिकुलर बनाओ इस लाइन पे, तो तुमने 90 डिग्री परपेंडिकुलर बना लिया, तो बच्चों ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आई? बात समझ में आई? अब मैं कहूं टॉप से यहां बनाओ परपेंडिकुलर, तो बच्चों ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल हो जाएगा, बिकॉज ऊपर से आती हुई जो परपेंडिकुलर आ रही है, जो हाइट बना रहे हैं ना अपन, जो एल्टीट्यूड बना रहे हैं ना ऊपर से बेस पे, वो बेस के लिए मीडियन का भी काम करेगी, वो बेस को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगी। बात समझ में आई थिंक आ गई होगी, ठीक है। तो इससे क्या साबित हुआ? इससे साबित ये हुआ दोस्त कि अगर ये पूरा ए है, ये पूरा ए है, ये पूरा साइड ए है, तो अगर ये ए है तो ये कितना होगा सर? ये होगा ए का हाफ ए बाई टू। सर ये कितना होगा? ए का हाफ ए बाई टू। क्या बात समझ में आई? बात समझ में आई? यस सर, समझ में आ गई। अब बच्चों अपन इस ट्रायंगल में ए ओ बी में पाइथागोरस लगाएंगे, पाइथागोरस लगाएंगे ए ओ बी में और ए ओ आ जाएगी। यही हाइट है बेटा अपनी, यही हाइट है, ठीक है, this is height A O B. तो ए ओ बी बना लेते हैं बच्चों अपन जल्दी से, टेंशन ना लो।
This is A O, A O height है बेटा, ठीक है, और ये हो गया बी। सर ये इस, इसकी लेंथ क्या है? इसकी लेंथ है सर स्मॉल ए। अच्छा बी ओ क्या है सर? ए अपॉन टू है, ठीक है सर। पाइथा लगाते हैं इसमें, ठीक है। पाइथागोरस होता है बेटा 90 के सामने हाइपोटेन्यूज होती है, hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, B O square, ठीक है सर। ए बी ए है तो ए स्क्वायर हो जाएगा is equal to A O, A O तो अपन को निकालना ही है, तो ए ओ को ए ओ स्क्वायर ही लिखा रहने दो, ए ओ स्क्वायर को सेम लिखा रहने दो, plus B O, B O A upon two है, तो ए अपॉन टू मतलब ए स्क्वायर और टू स्क्वायर, टू स्क्वायर को अपन फोर लिख देंगे। B O is A upon two, A upon two का स्क्वायर करो बेटा, तो ए का स्क्वायर ए स्क्वायर, टू का square four, A square upon four को यहां भेजो बच्चों, ए स्क्वायर अपॉन वन के पास, ये ए स्क्वायर अपॉन वन है, जब ये यहां आएगा बच्चा तो ये हो जाएगा A square minus A square upon four, minus का हो जाएगा, is equal to A O, अपन को ए ओ ही तो निकालना है, ए ओ स्क्वायर। <clears throat> अब बच्चों इनका करते हैं अपन क्या, एलसीएम, ठीक है, तो ये हो जाएगा four A square minus A square upon four, ये एलसीएम के बाद ये बनेगा is equal to A O square, ठीक है, एलसीएम फोर आ जाएगा, ये फोर ए स्क्वायर बन जाएगा माइनस ए स्क्वायर। तो बच्चों ये आया फोर ए स्क्वायर में से एक ए स्क्वायर गया बेटा, तो थ्री ए स्क्वायर बचा, अपॉन में फोर है, is equal to A O square. बात समझ में आई क्या? ठीक है, बात समझ में आ गई, यस सर। अब three A square upon four is equal to A O square. अब बच्चों अगर मैं इसको स्क्वायर हटा दूं, ए ओ के ऊपर जो स्क्वायर है उसको हटा दूं, तो ये पूरा का पूरा अंडर रूट में चला जाएगा, स्क्वायर रूट में जाएगा कि नहीं जाएगा? जाएगा कि नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा सर, है ना, बिल्कुल जाएगा सर। ये स्क्वायर रूट में चला गया। अब कैसे हम इनको बाहर निकालें? आराम से निकाल सकते हैं। देखो अंडर रूट में ए स्क्वायर है तो ए इंटू ए है sir, four F two into two है सर, और थ्री तो थ्री यहां लगा देते हैं, और ये स्क्वायर रूट में है। तो एक बात बताओ यार, ए इंटू ए है बाहर आ जाएगा, एक बार ए स्क्वायर रूट से बाहर आ जाएगा ना, टू इंटू टू है बाहर आ जाएगा, तो ए अपॉन टू बाहर आ जाएगा सर। तो ए ओ आ गया, ए अपॉन टू बाहर, ए बाहर, टू बाहर, और अंडर रूट थ्री रह गया बेचारा, थ्री अंदर रूट में ही पैक रह गया सर। तो ए ओ की ये वैल्यू आई, तो यहां लिख देते हैं बच्चों root three upon two A, ये आ गई height, root three upon two A, ये आ गई हाइट। अब मैं इसको क्लीन कर दूं, इरेज कर दूं, ठीक है सर, इरेज कर दीजिए।
ठीक है, समझ में आया ना? हमने क्या करा, A side A side A, पहले तो हमने परपेंडिकुलर बनाई, और परपेंडिकुलर याद रख लो इक्विलेटरल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर जैसी तुम बेस पे बनाओगे तो बेस के दो इक्वल टुकड़े हो जाएंगे। तो भैया ये क्या हो गया, ये हो गया पूरे ए, ये पूरा ए है, ए का आधा ए बाई टू, ये भी ए का आधा ए बाई टू। इसमें अपन ने पाइथागोरस लगा लिया, ये ए है, ये ए बाई टू है, तो ये भी निकाल लिया root three upon two A. Sir पूरे ट्राइंगल में एरिया लग रहा है one upon two into base. बच्चों ये पूरे ट्राइंगल का बेस बीसी है, BC into height, height sir AO है जो अभी अपन ने निकाली, ठीक है, half into base BC, BC A है सर, बीसी ए है, पूरा बीसी देखो ए है, ये भी ए, ये भी ए। सर एओ, एओ अभी यार अपन ने निकाला root three upon two A, ये है sir root three upon two A. Sir A into A, A square, root three into one root three upon two into two four. ये क्या आया, ये आ गया sir area of equilateral triangle जो मैं ऑलरेडी यहां लिख चुका था, root three upon four A square, root three upon four A square. ये ऐसे आता है बच्चों, half into base into height की ही मदद से आया, पर हमारे पास हाइट नहीं थी इस इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो हम आराम से निकाल सके with the help of Pythagoras theorem. ठीक है, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं होनी चाहिए बेटा, है ना? I hope so यार कि कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। आगे चलें क्या, मूविंग फॉरवर्ड सर, आगे चलते हैं। Area of an equilateral triangle हमने सीख लिया। अच्छा इसको क्लीन कर दो। अब बात करते हैं एरिया ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल। इसका भी एक फॉर्मूला होता है, चलो फॉर्मूला तो मैं बताता हूं, चलो सीधा निकालना ही सिखाता हूं। इसका फॉर्मूला भी अपन निकाल सकते हैं बच्चों with the help of half into base into height. Area of triangle is equal to half into base into height. ठीक है दोस्त, half into base into height. ठीक, अब बात सुनना मेरी गौर से, ठीक है। ये एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसमें दो इक्वल साइड्स हैं और उन दोनों को ए और ए माना गया, ठीक है सर। ये अनइक्वल साइड है जिसको छोटा बी माना गया, ठीक है सर। समझना गौर से, यस सर, बहुत गौर से समझना। हाइट नहीं दी गई है, ये एच, एच नहीं है बेटा, उसको इरेज कर देते हैं अपन, वो एच नहीं है, उसको एच मत मान लेना। एच लिख के उन्होंने सिर्फ हाइट लिख, हाइट लिखना चाह रहे थे वो, ठीक है, ओके।
अब मैं, अब तो मैं फिर से एक चीज बताने वाला हूं जो इक्विलेटरल ट्रायंगल में बताई थी। अगर दो साइड जो इक्वल हैं जिस पॉइंट पर मिल रही हैं उस पॉइंट से अगर अनइक्वल साइड पे परपेंडिकुलर बनाई जाए, मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, समझो। मैंने बोला जो दो इक्वल साइड्स हैं उनके पॉइंट से अनइक्वल साइड के ऊपर परपेंडिकुलर बनाई जाए तो दोस्त 90 डिग्री जब परपेंडिकुलर बनेगी तो वही काम होगा जो इक्विलेटरल में हुआ। This part and this part will become equal, ये पार्ट एडी और डीबी इक्वल हो जाएगा। बात समझ में आई? बात समझ में आई? हमने अनइक्वल साइड पे बोला, हर साइड पे नहीं कि इधर से बना दो तो हो जाएगा, नहीं होगा। जो दो इक्वल साइड्स हैं जहां मिल रही हैं जिस पॉइंट पे सी पे, वहां से अनइक्वल साइड पे अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो अनइक्वल साइड दो इक्वल पार्ट्स में स्प्लिट हो जाएगी। बात क्लियर? यस सर। अगर बात क्लियर है तो बच्चों ये पूरी बी है, छोटा बी, तो ये क्या हो जाएगा सर? बी का half B upon two. Sir ये क्या हो जाएगा? डी बी, ये भी बी बी का हाफ बी अपॉन टू हो जाएगा। <clears throat> समझ गए? यस सर। अब चाहे ये छोटा सा ट्रायंगल उठा लो या छोटा सा ये ट्रायंगल, कोई एक ट्रायंगल उठा लो, पाइथा लगाओ, हाइट आ जाएगी। चलो लगाते हैं सर, ये छोटा सा ट्रायंगल उठाते हैं, ठीक है, ये छोटा सा ट्रायंगल उठाते हैं सर, ये, ये और ये, और ये 90 डिग्री है सर। ये क्या है दोस्त? ये क्या है? ये है सर डीबी, जल्दी से लिख देते हैं डीबी, और ये ए है सर। ये जो डीबी है ना, ये डीबी, ये पूरा छोटा बी था, स्मॉल बी, उसका आधा हो गया B upon two, B upon two. Sir ये इक्वल साइड्स ए और ए है, तो भैया ये इक्वल साइड ए है तो यहां ए लिख दिया अपन ने, ठीक है, यहां पर अपन ने ए लिख दिया। अब इसकी हाइट गायब है, हाइट क्या है इसकी? इसकी हाइट है एडी, इसकी हाइट एडी है, वो तो गायब है, तो हमें यही हाइट तो पता लगानी है, एडी ही तो पता लगानी है। अगर ये हाइट पता चल गई तो इस ट्रायंगल की ये पूरी हाइट हो जाएगी। समझ में आ रही है बात? चलो इसकी, इसका पता लगाने के लिए पाइथा, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। 90 के जस्ट सामने होता है हाइपोटेन्यूज, तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर यानी कि बच्चा A B square is equal to this square plus this square, है ना, तो A D square plus D B square, A D square plus D B square, ठीक है। A B, A B sir देखो ए है, छोटा ए है, तो सर इसकी जगह छोटा ए और स्क्वायर लगा देंगे, equal A D square, A D तो अपन को निकालना ही है, यही तो हाइट बन जाएगी, plus D B, D B B upon two है, जब तुम बी का स्क्वायर करोगे तो बी स्क्वायर हो जाएगा, टू का स्क्वायर करोगे तो फोर हो जाएगा। समझ में आई? यस सर। याद रखना ए है ना, ए इक्वल साइड्स है, ए इक्वल साइड्स है, दो इक्वल साइड्स, ठीक है, आइसोसेलेस में दो इक्वल साइड्स होती है ना, तो ए वही है। और बी क्या है बॉस? बी है अनइक्वल साइड, बेचारी एक अनइक्वल होती है ना, ये अनइक्वल साइड है।
ये एक होती है तो साइड लिख रहे हैं, ये दो होती हैं तो साइड्स लिख रहे हैं, ठीक है। <clears throat> चलो अब बी स्क्वायर अपॉन फोर को यहां भेजो, A square upon one minus B square upon four is equal to A D square, ठीक है। चलो एलसीएम लेते हैं, इधर सॉल्व करेंगे फिर इरेज कर देंगे। Four A square minus B square upon four is equal to A D square, ये आएगा एलसीएम लेके, जब एलसीएम लोगे फोर आएगा वो ये बनेगा, ठीक है। स्क्वायर हटाओ, स्क्वायर हटाओगे तो सर ये बन जाएगा पूरा का पूरा अंडर रूट में चला जाएगा, four A square minus B square upon four is equal to A D square, ठीक है। कोई समस्या नहीं है सर। अब देखो ऊपर से कुछ नहीं आ पाएगा बेटा, ऊपर से कुछ नहीं आ पाएगा, वो तो फंस गया बेचारा, ये फंस गया four A square minus B square, ये फंस गया अपॉन, बेटा ये रूट के अंदर टू इंटू टू है, वो बाहर आ जाएगा, टू बाहर आ जाएगा, ये आ गया ए डी, <coughs> ठीक है, ये आ गया डी। ये कैसे टू बाहर आया? अरे यार ये टू इंटू टू है ना बच्चों, तो ये बाहर आ जाएगा, रूट नीचे से टूट जाएगा, टू आ गया बाहर। अब सर ये अपने पास पता क्या है, ये ए डी, ये अपने पास हाइट आ गई, हाइट ए डी है पूरे ट्रायंगल की, पूरे पूरे आइसोसेलेस ट्रायंगल की हाइट ए डी है। तो सर जल्दी से इसकी हाइट में रख देते हैं अपन यही चीज, तो क्या बनेगा सर, ये बन जाएगा हाफ इंटू बेस, बेस क्या है सर, बेस है ए बी, पूरा ए बी बेस है, यहां से लेकर यहां तक पूरा बेस है, half into A B base है। हाइट क्या है सर, हाइट क्या है sir, C D, C D, A D क्यों लिख दिया मैंने, अरे ये सी है, सी है बच्चों, ये सी है, सी है भैया, C D, C D, C D, C D square, C D square, C D square, और ये भी सी है, ठीक है, सी है बेटा, ये <clears throat> ए नहीं है, तो सी डी हो गया height. Half into base, base देख भाई ए बी पूरा बी है, छोटा बी है ये, छोटा बी, बी, और सी डी, सी डी ये आ गया सर, ये लिख दो under root four A square minus B square upon two, ठीक है, half into base into height, two का टू मल्टीप्लाई सर, तो one upon four into B under root Four A square minus B square. बच्चों ये होता है फॉर्मूला ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल का एरिया, जहां पर ए होता है इक्वल साइड्स, बी होती है अनइक्वल साइड। ये होता है फॉर्मूला। तो तुम गौर से देखो, half into base into height equilateral triangle का एरिया बनाने में मददगार साबित हुआ। Half into base into height isosceles triangle का एरिया निकालने में भी मददगार, हेल्पफुल साबित हुआ। कोई समस्या नहीं है सर, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? नो सर। अब जब ये हो गया तो अब चला जाएगा area of triangle of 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 area of triangle by Heron's formula पर कौन सा भैया याद रखिएगा, specially scalene, specially scalene triangle. Scalene triangle माने तो, स्केलीन ट्रायंगल बोले तो वो ट्रायंगल जिसकी तीनों साइड्स अलग अलग होती हैं, बिल्कुल डिफरेंट होती हैं, तो उसको बोला जाता है स्केलीन ट्रायंगल। बात समझ में आ गई क्या? बात समझ में आ गई क्या? जल्दी बताओ यार, है ना? बात क्लियर है ना दोस्त? ठीक है सर, बात बिल्कुल क्लियर है सर, क्रिस्टल क्लियर है सर। ठीक है भाई, आगे चला जाए। अभी मैं इसको इरेज कर रहा हूं स्केलीन ट्रायंगल को, ठीक है, मैंने इसको इरेज कर दिया। अब ये फॉर्मूला होता क्या है बेटा, इसमें हाइट नहीं निकाल पाओगे तुम, जैसे पाइथागोरस थ्योरम में अपन वहां पे हाइट निकाल पाए ना, इसकी हाइट तुम नहीं निकाल पाओगे। अब तुम सोचोगे सर सी से अपन ऐसी हाइट बना दे 90 डिग्री और ये निकालना है सी डी, बेटा नहीं निकल पाएगी, नहीं निकल पाएगी, यहां नहीं निकल पाती है हाइट, ठीक है। पाइथागोरस यहां नहीं लग पाएगा क्योंकि यह पता ही नहीं है क्या बेस है क्या नहीं, ठीक है। चलो मेरी बात सुनो, तो मैं बस मैं ये और बता दूं कि ये होता क्या है, मेरी बात सुनना गौर से, ठीक है बच्चों। herons formula ट्रायंगल का एरिया निकालने के काम आता, तो उसको कैसे लिखा जाता, half into base into height नहीं, अलग है बेटा ये formula. Area of triangle by Heron's formula is written like under root S into S minus A into S minus B into S minus C. ये फॉर्मूला है बच्चों एरिया ऑफ ट्रायंगल, और इसको बोलते हैं herons formula. लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं बच्चों, आपको एक और चीज याद रखनी है। एस होता है S is A plus B plus C upon two, A plus B plus C upon two, और एस को बोला जाता है बच्चों semi perimeter. What do we call S? Is called as, S is called as semi perimeter. What do we call बच्चों? सेमी पैरामीटर, पैरामीटर का आधा। सर कैसे, चलो बताता हूं, सुनो।
यार देखो ना, एस का formula A plus B plus C upon two, A plus B plus C. अगर मैं इस साइड ए सेंटीमीटर, इस साइड बी सेंटीमीटर, इस साइड को, इन तीनों की साइड की लेंथ को ऐड कर दूं तो पैरामीटर बन गया, और अगर टू से डिवाइड कर दूं तो सेमी पैरामीटर बन गया। सेमी मतलब आधा, है ना। तो भैया टू एस क्या होगा? अगर मैं कहूं टू एस, अगर मैं कहूं इस टू को यहां भेज दो तो टू एस क्या होगा बच्चों? टू एस होगा sir perimeter, two S will be perimeter. भैया पहले आपको पैरामीटर या सेमी पैरामीटर निकालना पड़ेगा, एस की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तब जाके आप S, S minus, S minus B, S minus C कर पाओगे। अब ए बी सी क्या है सर? सर ए बी सी गौर से देखिए, A B C are the lengths of, are the lengths, lengths नहीं lengths, L E N G T H S, are the lengths of three sides of a triangle, three sides of a triangle. ठीक है, मान के चलो ए फॉर एग्जाम्पल ए अपने पास फोर सेंटीमीटर है, बी अपने पास फॉर एग्जाम्पल सिक्स सेंटीमीटर है और सी अपने पास सेवन सेंटीमीटर है फॉर एग्जाम्पल। तो ए क्या हो जाएगा, बी क्या हो जाएगा, सी क्या हो जाएगा, कोई भी ये ले लो, हो सकता है ये ए हो जाए, ये बी हो जाए, ये सी हो जाए, उससे फर्क नहीं पड़ता। तीनों साइड्स को हमने ए, बी और सी से डिनोट कर दिया। ठीक है, एस क्या होता है? सेमी पैरामीटर। कैसे निकाला जाता? A plus B plus C divide by two कर दो, सेमी पैरामीटर आ जाएगा। तुम्हें इस फॉर्मूला लगाने के लिए एस चाहिए और ए बी सी, चार चीजें आपको चाहिए। अगर ये चार चीजें आपके पास हैं, आप herons formula आराम से लगा सकते हो। गेटिंग माय पॉइंट? जल्दी कॉपी कर लो भाई, यही है अपना छोटा सा herons formula, क्यूट सा herons formula. <clears throat> डन। चलिए ठीक है, छोटा सा यही है और कुछ नहीं है। टू एस पैरामीटर है, याद रखना, बहुत काम की चीज है अभी, आप भी टू एस का भी काम आएगा, एस का भी काम, एस का तो है ही है, टू एस का भी काम आएगा। चलो बॉस, अपने पास एग्जाम्पल नंबर वन आ गया, बढ़िया चीखता चिल्लाता। एग्जाम्पल नंबर वन कह रहा है कि A B C D is a quadrilateral और सी एंगल नाइंटी है। ये नाइंटी बना दिया, ये सी है, ठीक है, ऐसा बना लिया। ये हो गया ए बी सी और डी। सी उनने का नाइंटी, अपन ने नाइंटी बना दिया। ए बी बच्चों नाइन सेंटीमीटर है, ए बी इज नाइन सेंटीमीटर, अपन ने यहां लिखा nine centimetre. B C is twelve, यहां पर अपन ने ट्वेल्व सेंटीमीटर लिख दिया। C D, C D is five, ठीक है, फाइव सेंटीमीटर लिख दिया।
और AD is 8, 8 centimetre लिख दिया। अब इसका एरिया निकालो, how much area does it occupy. चलो एरिया निकालते हैं इसका, कोई दिक्कत नहीं है, अपन इसका एरिया निकालते हैं, ठीक है। सुनना मेरी बात सुनना, ना ही ये पैरेललोग्राम है ना ट्रेपेजियम है, है क्या पता ही नहीं है क्या है, मुझे नहीं पता, दिमाग लगाना थोड़ा सा, ठीक है। 90 डिग्री अगर मैं तुमसे कहूं, थोड़ा दिमाग दौड़ाओ यार, थोड़ा दिमाग दौड़ाओ, अगर मैं कहूं बीडी ज्वाइन कर दो तो दो ट्रायंगल आ गए अपने पास, एक आ गया ये एबीडी और दूसरा आ गया ये, है ना, डीसीबी या बीसीडी। समझ आ रही है बात, समझ आ रही है बात? पहले अपन बीसीडी ट्रायंगल को थोड़ा सा डिकोड करें, क्योंकि यार ये राइट एंगल ट्रायंगल है और इसका एरिया आराम से आ सकता है। ये हो गया सर डी सी बी और सर ये 90 डिग्री है। सर बी सी कितना है, बी सी इज 12 और सर ये क्या है, ये 5। अब मेरी बात सुनना बच्चों प्लीज यार, है ना, listen to me very carefully. बच्चों एक राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालना सबसे ज्यादा आसान होता है। कैसे, देखो अगर मैं तुमसे कहूं कि बेटा इसका एरिया कैसे निकलेगा, तो फॉर्मूला राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया के लिए half into base into height होता है, half into base into height. मेरी बात सुनना गौर से, जिन साइड्स से 90 डिग्री बने होते हैं ना उसको हाइट और बेस कहते हैं। जैसे मैंने अपना ये हाथ ऐसे दिखाया, मैंने ऐसे दिखाया आपको ऐसे, ठीक है। अब देखना ये हो गई हाइट और ये हो गई बेस, क्योंकि यहां पर 90 बन रहा है, है ना। तो ये क्या हो गई, this will act as height and this will act as base. तो भैया ये हो गई हाइट, ये हो गई बेस, क्योंकि 90 डिग्री बन रहा है, परपेंडिकुलर है। So this is height, this is base. तो भाई हाफ इंटू बेस, बेस हो गई सर ये बीसी इंटू हाइट, हाइट हो गई sir DC, half into base BC, BC 12 है, into height CD, CD 5 है। सर 2 से 12 को कट किया 6 टाइम्स, 6 5 जा 30, सर ये आया 30 सेंटीमीटर स्क्वायर। सर इस वाले ट्राइंगल नंबर 2 का एरिया आ गया 30 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब मेरी बात सुनना बच्चों, एरिया तो अपन ने इसका निकाल लिया, चलो इस वाले सेक्शन का एरिया निकाल लिया, इस ट्राइंगल 1 का एरिया कैसे निकलेगा, गौर से देखना। अब यहां पर हीरो बनेगा अपना herons formula, हिरोन्स, हिरोन्स या हीरोज फॉर्मूला, इसको हीरोज फॉर्मूला भी बोलते हैं बच्चों, ध्यान रखना, ठीक है। This is also called as heroes formula. Sir ये बना लिया मैंने, this is A B A B D, okay बच्चों ए बी है अपना 9 सेंटीमीटर, एडी है बच्चों अपना 8 सेंटीमीटर। वी अगर अपन को बीडी और मिल जाए, अगर अपन को बीडी की लेंथ और मिल गई तो herons formula स्टार्ट हो जाएगा। बताओ कैसे सर? ये ए बन जाएगा, ये बी बन जाएगा, ये सी बन जाएगा, तीनों साइड्स की लेंथ अगर आ गई तो हीरोन्स अपन लगा देंगे। लेकिन इसकी लेंथ बीडी बेटा ये देगा अपन को, ये पाइथागोरस थ्योरम। समझ में आ गया? चलो पाइथा लगाते हैं यहां, ठीक है। <clears throat> चलो Pytha sir, BD square is equal to this square plus this square, five square और twelve square, five square plus twelve square, ठीक है दोस्त। BD square is equal to five square twenty five, twelve square one forty four. BD square, BD hypotenuse है बेटा, 90 के सामने ये हाइपोटेन्यूज है, तो BD square hypotenuse square is equal to this square plus this square is equal to 169। बेटा ये 13 का स्क्वायर होता तो BD is equal to 13 आ गया, ठीक है। कैसे आया 13? अरे भाई बीडी से स्क्वायर हटेगा, ये अंडर रूट में चला जाएगा, अंडर रूट 169, फिर अंडर रूट 169 का मतलब है अंडर रूट 13 इंटू 13, 13 बाहर आ जाएगा। सर ये 13 आ गया, सर बीडी आ गया 13। Now the game starts, अब गेम शुरू। सर हीरोन्स ने पावर, ये ए मान लो इसको, बी इसको, सी, किसी को भी एबीसी मान लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो दोस्त हीरोन्स लगाते हैं। <clears throat> चलो ए मान लेते हैं सर, ए है अपने पास 9 सेंटीमीटर, बी है अपने पास ये 13, किसी को भी एबीसी मान सकते हो बेटा, फर्क नहीं पड़ता, इससे टेंशन नहीं लेना। सी हो गया 8, ठीक है। सबसे पहला काम है herons formula लगाने से सबसे पहले एस निकालो बच्चों। एस का फॉर्मूला यानी सेमी पैरामीटर का फॉर्मूला है A plus B plus C upon two, है ना, अभी बताया था पीछे ही सर, ये होता है sir nine plus thirteen plus eight, nine plus thirteen plus eight upon two, nine plus thirteen twenty two, twenty two plus eight thirty, thirty upon two fifteen, sir पंद्रह आया, फिफ्टीन आया। Sir nine plus thirteen twenty two, twenty two plus eight thirty, thirty को टू से डिवाइड करोगे फिफ्टीन आया। सर एस फिफ्टीन आ गया, इसको इरेज कर दूं मैं, I am erasing this, I am erasing this.
ठीक है, okay. Now the power comes, अब पावर शुरू होगी। एरिया ऑफ ट्रायंगल, नाम क्या है भैया ट्रायंगल का इसका? ए बी डी। इस ट्रायंगल का निकाल रहे अपन हीरोन्स लगा के, ए बी डी। क्या है सर हीरोन्स? herons formula है sir under root S into S minus A bracket close into S minus B bracket close into S minus C, ये है फॉर्मूला। ठीक है, चलो अंडर रूट एस, एस है sir 15 into bracket 15 minus A, sir एक अपन ने 9 लिया था, 15 माइनस ए 9 हो गया, bracket close into 15 minus B, B है सर 13, ठीक है, bracket close into 15 minus C, C क्या है सर? सी 8 है, 8 लिख देते हैं, ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है सर। ओके चलो, is equal to under root 15 into 15 minus 9 बेटा 6 आ जाएगा, इंटू 15 माइनस 3 13 तो 2 आ जाएगा, हाँ 2 आ जाएगा, इंटू 15 माइनस 8 7 आ जाएगा, 8 हाँ 7 आएगा, सही है सही है सही है सही है सही है, ठीक है। अंडर रूट 15 को एक्सपेंड कर दो 3 इंटू 5, 6 को एक्सपेंड कर दो 3 इंटू 2, 2 इंटू 7 को ऐसे ही लिख दो 2 इंटू 7, इनको क्या ही एक्सपेंड करेंगे अपन, है ना। ओके सर 2 इंटू 2 ये दोनों बाहर आ जाएंगे, दो बार है सर। 3 इंटू 3 ये भी बाहर आ जाएंगे, 3 और 3 बाहर आ जाएगा, 5 और 7 फंस गए बेटा under root thirty five, under root thirty five, five और 7 बित गए बेचारे अंदर, 5 7 से 35, क्योंकि डबल डबल नहीं आए। आंसर आया सर इसका 6 अंडर रूट 35 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया इस ट्रायंगल का एरिया। हमारा फाइनल आंसर नहीं आया अभी, अभी हमारा फाइनल आंसर क्या आएगा, इसका एरिया प्लस इसका एरिया, तो हमारा फाइनल आंसर है, फाइनल आंसर है 30 सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस <clears throat> Thirty centimetre square plus six root thirty five, six root thirty five centimetre square, bracket लगाओ और सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दो। This is our final answer. चाहो तो रूट थर्टी फाइव की वैल्यू भी आप लिख सकते हो, that will be five point eight something, है ना, फाइव पॉइंट एट या फाइव पॉइंट नाइन समथिंग आएगा, तो वो भी आप लिख सकते हो। सिक्स इंटू फाइव पॉइंट नाइन लिख देना इसको, तो वो भी आप कैलकुलेट बढ़िया तरीके से कर सकते हो, ठीक है। चलो भाई, ये ऐसे, ये है मेन, ये है मेन बेटा, यहां ये है मेन जो है, क्योंकि पाइथागोरस इसमें लगाया था आपको आता है, half into base into height लगाया आपको पहले से आता है। This is new thing to you and this is also new thing to you. तो भाई बॉस, आई होप आपको herons formula लगाना आ गया होगा, ठीक है। जल्दी से कॉपी कर लो दोस्त, copy it everyone fast, done. I hope बढ़िया तरीके से आपने कर लिया होगा, है ना। चलो ओके, चलिए इसको इरेज कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा भाई, next question, find the area of a triangle whose two sides are 18 and 10 respectively and the perimeter is 42। मेरी बात सुनना बच्चों, गौर से सुनना है, बहुत गौर से सुनना। दो साइड्स दिए गए, एक मान ले ए और एक मान ले बी, ठीक है। ए 18 है और बी अपन के पास 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, ओके सर। सी अपन को नहीं दिया गया, तीसरा साइड अपन को नहीं दिया गया, चलो पहले ये निकालेंगे। अच्छा, पैरामीटर 42 दिया गया बच्चों, पैरामीटर क्या होता है? एस नहीं होता पैरामीटर, टू एस होता है। फिर भी एस से भी लिखना चाहो तो एस लिख सकते हो। एस का फॉर्मूला क्या होता है सर? एस का फॉर्मूला होता है सर, <clears throat> गौर से सुनो, A plus B plus C upon two, two इधर आ गया तो टू एस बन गया। अब बच्चों ये two S is not semi perimeter, now this is perimeter, two S perimeter है और पैरामीटर 42 दिया तो भैया इसकी वैल्यू अपन को 42 दी गई है। Try to understand, two S is perimeter. A बच्चा अपना 18 है, बी बेटा अपना 10 है, सी अपन निकाल लेते हैं, 18 प्लस 10 28, 42 के पास 28 माइनस होने आएगा तो सी आ जाएगा, 14 आ गया सी।
फोर्टीन आ गया सी, है ना, सी फोर्टीन आ गया। अच्छा सी आ गया फोर्टीन, इसको इरेज करके लिख लेते हैं सर, सी आ गया फोर्टीन। अच्छा एस और पता लगाओ, एस पता लगाने के लिए बच्चों अब आपको A plus B plus C divide by two नहीं करना पड़ेगा। देखो पैरामीटर हमको दिया गया है फोर्टी टू, पैरामीटर हमको दिया गया है फोर्टी टू सेंटीमीटर। अब जब पैरामीटर फोर्टी टू दिया तो पैरामीटर क्या होता है अपन को तो पता है ना सर, टू इंटू एस होता है parameter is equal to forty two. तो एस क्या आएगा सर, तो उधर जाएगा डिवाइड कर देगा ट्वेंटी वन आ जाएगा, एस ट्वेंटी वन आ गया सेमी पैरामीटर। सिंपल, ए आ गया, बी आ गया, सी आ गया, एस आ गया, फॉर्मूला लगा दो भाई। फॉर्मूला क्या होगा एरिया ऑफ ट्राइंगल का बाय herons formula, क्योंकि ये स्केलीन ट्राइंगल है, तो सर इसका एरिया आएगा under root S bracket S minus A into S minus B into S minus C, ये होगा सर। एस क्या है, सेमी पैरामीटर, पैरामीटर का आधा, पैरामीटर 42 तो पैरामीटर का आधा 21, सर एस आया 21, this is 21 into 21 minus A, sir A है 18, 21 minus 18 into S minus B 21 minus 10, 21 minus 10 into S minus C 21 minus C बेटा अपना 14 आया था। ठीक है, कोई समस्या? <clears throat> कोई समस्या नहीं होनी चाहिए सर। ठीक है, 21 को अपन लिख सकते हैं बच्चों सेवन थ्री जा, इसको लिख सकते हैं सेवन थ्री जा इंटू 21 माइनस एटीन, थ्री आएगा बेटा, थ्री है ना, 21 माइनस एटीन थ्री आ गया, इंटू 21 माइनस टेन इलेवन आएगा, 21 माइनस फोर्टीन सेवन आएगा। बेटा देखो कुछ बाहर जा रहा है, यस सर, थ्री इंटू थ्री दो बार आ गया, बाहर चला गया सर, सेवन इंटू सेवन दो बार आ गए सर, बाहर चला गया सर, अंडर रूट में बेचारा इलेवन फंस गया, तो अंडर रूट इलेवन ऐसे ही लिख दो बच्चों, आंसर आ गया <clears throat> twenty one root eleven centimetre square. Square लगाना जरूरी है क्योंकि एरिया है, एरिया में स्क्वायर लगता है, ये अपना एरिया आ गया। Find the area of a triangle whose two sides are 18 and 10, तो तीसरी साइड निकाल ली, ये रहा तीसरी साइड निकालने का तरीका। कितना बढ़िया आराम से कर लिया अपन ने ये क्वेश्चन भी, है ना। कॉपी कर लो दोस्त जल्दी से, डन।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इरेज करते हैं भाई इसको जल्दी से। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। जल्दी से बस इस क्वेश्चन को और कर लें अपन, फिर अपन आते हैं, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे बॉस? देखो जब भी आपके पास <coughs> साइड्स रेशियो में दी गई है, साइड्स अपन को रेशियो में दी गई है, है ना। अच्छा इसको रीड करो और कोशिश करो क्वेश्चन को खुद से करने की। Try to figure this question by yourself, खुद से ट्राई करो बच्चों। चलो देखो अब ये वाला क्वेश्चन देखें, ये एग्जाम्पल देखें, ठीक है। ये एग्जाम्पल भी बहुत आसान दे दिया इन्होंने। क्या देखो समझो, सिंपल है, बहुत इजी है। आ, जब भी रेशियो में कोई चीज दी हो तो आपको रेशियो तोड़ना पड़ेगा। जब रेशियो टूटेगा तो ऑब्वियस सी बात है सारे नंबर्स के साथ एक कॉमन रेशियो मल्टीप्लाई हो जाएगा। होता क्या है सर, देखो बताता हूं भाई। 12 रेशियो 17 रेशियो 25 से हमने सबको आजाद कर दिया, हमने कहा आप रेशियो में नहीं रहोगे। तो सर जी <clears throat> जैसे ही रेशियो टूटा, 12 का मल्टीप्लाई x से हो जाएगा, 17 का मल्टीप्लाई x से हो जाएगा, 25 का मल्टीप्लाई x से हो जाएगा। ऐसा क्यों बेटा? कॉन्सेप्ट है, रूल है कि जब भी रेशियो टूटता है तो तीनों चीजों में, चारों चीजों में, जितनी भी चीजें उनके साथ x x x या y y y कोई सेम चीज लगा दी जाती है, ठीक है सर। अब हमारे पास सर एक चीज आ गई और वो है साइड ए बी सी, तीनों साइड्स आ गई जो रेशियो में दी थी सर। एक साइड आ गई ए ट्वेल्व एक्स, दूसरी साइड आ गई sir B that is seventeen x, और तीसरी साइड आ गई सर सी जो कि है ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है। अब सर ये जो अपन ने लिख लिया, <clears throat> हमें पैरामीटर दिया गया 540। सर पैरामीटर जो हमें दिया गया 540 वो निकलता कैसा है? A plus B plus C, यही तो पैरामीटर होता है। पैरामीटर 540 सेंटीमीटर दोस्त अपन को दे दिया गया। पैरामीटर क्या होता है सर? पैरामीटर होता है sum of all the three sides of a triangle, A plus B plus C is equal to 540 sir. A क्या है बॉस? ए है 12x, 12x। B क्या है बेटा? बी है अपना 17x। सी क्या है बेटा अपना? 25x is equal to 540। ठीक है सर। 12 और 17 29 हो गए, 29 और 25 54x हो गया बेटा, 54x हो गया total, 54x is equal to 540 sir. ठीक है, x निकालने के लिए बेटा 54 वहां जाएगा, डिवाइड करेगा 540 को, जैसे ही 54 डिवाइड करेगा बच्चों तो 10 आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 10 आ जाएगा सर। ठीक है, <clears throat> कितना आ जाएगा? 10 आ जाएगा। कोई समस्या? नो समस्या सर। ठीक है, चलो जल्दी से देख लेते हैं सर इसको, कहां चला गया बॉस। <clears throat> <coughs> कोई बात नहीं, अब भी हाल दोबारा से लिख लेंगे जल्दी जल्दी। <coughs> ओके चलो जल्दी से अपन देख लेंगे सर कि अपना जो तीनों साइड्स आए थे वो आए थे सर, अरे ब्लैक कलर से नहीं लिखना है भैया, तीनों साइड्स जो आए थे, ए आया था सर 12x, बी आया था सर 17x, सी आया था सर 25x, और सर हमने x निकाल ही लिया था, अगर आपको याद हो तो x अपन ने निकाल लिया था, 10 आया था, है ना, 540 अपॉन 54, तो x की वैल्यू 10 आई थी सर। जल्दी से x की वैल्यू इन सब में पुट कर दो, 12 इंटू 10 सर ए आया 120 सेंटीमीटर, ठीक है सर, 17 इंटू 10 170 सेंटीमीटर, सर 25 इंटू एक्स यानी 25 इंटू 10 250 सेंटीमीटर, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। अब अपन करते हैं एस निकाल लेते हैं बच्चों। एस होता है पैरामीटर का हाफ, सेमी पैरामीटर होता है A plus B plus C upon two, मत करना भाई, अब पैरामीटर का हाफ होता है, पैरामीटर अपन को दिया गया है 540, तो भैया पैरामीटर का हाफ कर दो, 270 आ गया, 270 सेंटीमीटर ये आ गया, कोई समस्या नहीं है सर, ठीक है भाई। अब herons formula लगा के एरिया निकालो, फाइंड इट्स एरिया। एरिया कैसे निकलेगा? Triangle is equal to under root S bracket S minus A into S minus B into S minus C, ठीक है। चलो यहां लिख देता हूं मैं, S is equal to 540 upon 2, S is equal to 270। चलो S की जगह 270, बस अब तो फॉर्मूला है, वैल्यूज हैं, बस वैल्यू पुट करो और कमाल करो भाई। ये आएगा सर 270 इंटू बच्चा 270 माइनस ए, ए सर क्या है 120, यार 270 में से 120 माइनस करो 150 आएगा, तो 270 माइनस ए की जगह 120, यार काहे के लिए पूरा लिखें, 270 माइनस 120 अपन 150 लिखते हैं डायरेक्ट, इंटू एस बेटा 270 है, माइनस 170 100 आएगा सर, 270 माइनस 250 तो सर 20 आएगा, 20 आएगा, ठीक है, क्लियर? यस सर। अब देखो तुम लोग को एक बढ़िया चीज बताऊं, 27 को लिखेंगे अपन three into three into three और इंटू टेन, टू सेवेंटी है ना, ये आ गया three into three into three into ten, ठीक है सर। वन फिफ्टी इसको लिखेंगे थ्री इंटू फाइव यानी फिफ्टीन, थ्री इंटू फाइव यानी फिफ्टीन और टेन, तो वन फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है सर। हंड्रेड को लिख देंगे बच्चों ten into ten, ten into ten, और बेटा ट्वेंटी को लिख देंगे twenty into ten, two into ten लिख देंगे इसको, ठीक है, टू इंटू टेन। अब भाई पेयर बनाओ और वापस निकाल लो चीजें, ठीक है। जल्दी से पेयर बनाएंगे थ्री का, तो थ्री इज आउट। फिर अपन बेटा फिर से एक और थ्री का पेयर बनाएंगे, three into three, three is again out. Ten into ten का पेयर है भाई, टेन इज आउट। ये भी टेन इंटू टेन का पेयर है बेटा, ten into ten, again ten is out. क्या बचा भाई अपने पास? अब अपने पास बचा है टेन और क्या बचा बॉस? टेन बचा, फाइव बचा, टू बचा। सर गौर से देखिए, टेन बचा, फाइव बचा और टू बचा, फाइव टू अगेन टेन, तो फिर टेन आउट आ जाएगा। तो three into three into ten into ten into ten, तो बॉस आंसर क्या आया? Nine thousand is our answer, nine thousand centimetre square, ये आंसर आ गया अपना, ठीक है। जल्दी से कॉपी कर लो <clears throat> या स्क्रीनशॉट ले लो, जैसी आपकी इच्छा हो जल्दी से कर लो। चलो इसको क्लीन कर रहा हूं, क्लियर कर रहा हूं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, जल्दी से पढ़ लो। इस क्वेश्चन के बाद अपन सेशन कर देंगे खत्म। चलो अब ये एग्जाम्पल और देखते हैं अपन। The sides of a triangle are 11 meter, 60 meter, 61 meter. What is the altitude to the smallest side? देखो दोस्त, <clears throat> पहले आप ट्रायंगल बना लो। सर ये ट्रायंगल बना लिया अपन ने, ठीक है। अब गौर से सुनना मेरी बात, ठीक है, गौर से सुनना दोस्त। अब इस ट्रायंगल को मैं थोड़ा सा कर दूंगा रोटेट, now it is fine, ठीक है। अब इन्होंने कहा कि अपने पास ट्रायंगल की तीनों साइड्स हैं 11, 60, 61। देखो ये कर लो 60, ये कर लो 61 और ये छोटी वाली 11। अब पता ये क्या कह रहे हैं, what is the length of the altitude to the smallest side. छोटी साइड के ऊपर जो एल्टीट्यूड बने, अब छोटी साइड आपको पता ही है 11 है, ठीक है। अब 11 के ऊपर ये जो एल्टीट्यूड बनेगी ना, ये इसकी लेंथ पता करनी है, ये कितनी लेंथ है इसकी, ये ये लेंथ। और एल्टीट्यूड बच्चों बेस से 90 डिग्री पर बनती है, याद रखना, ठीक है सर। तो इसको अपन ले लेते हैं A, let us say this is A, this is B, and this is C. और ये जो है ना अंदर <clears throat> अंदर छुप के बैठा है, let us say this is D, ये डी है अंदर, ठीक है। अब मेरी बात सुनो बेटा, डायरेक्ट नहीं आ पाएगी, डायरेक्ट आप निकाल ही नहीं पाओगे। अच्छा, क्या मैं इसका एरिया, क्या मैं इसका एरिया ऐसे लिख सकता हूं, इस ट्रायंगल का एरिया हाफ इंटू बेस यानी BC, base BC height AD. हाँ सर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो सर इसका एरिया जो है वो है half into base, base 11 है, इंटू हाइट बीडी, और अपन को बीडी एडी, एडी ही निकालनी है दोस्त, अपन को एडी हाइट निकालनी है। आ जाएगी, टेंशन नहीं लो। देखो सुनो मेरी बात सुनना, ठीक है। पहले हमें इसका एरिया निकालना पड़ेगा हीरोन्स से। तो सर ए क्या हो गया, ए हो गया 61, बी क्या हो गया सर, बी हो गया अनदर साइड 11 और सी हो गया 60, ठीक है। अब यहां पर पहले तो सेमी पैरामीटर निकालो। सेमी पैरामीटर क्या होता है, A plus B plus C upon two, A S होता है बेटा, है ना, A plus B plus C upon two. सबसे पहला काम तो सेमी पैरामीटर निकालना ही होता है। तो सर <clears throat> 60 और 60 हो गए 120, 120 और 10, 130, 130 और 2, 132। तो एस आया बेटा 132 अपॉन 2, that is 66, 66 centi, centimetre नहीं है, मीटर है। एस आ गया बेटा 66 मीटर। अब यहां हम जल्दी से फॉर्मूला लगाएं और herons formula लगा के एरिया निकाल लेंगे। तो एरिया का फॉर्मूला क्या है boss, S S minus A, S minus B, S minus C. S S है सर 66, ठीक है, कोई दिक्कत है क्या? नहीं सर। एस है sir 66, S minus A 66 minus 61 5 आएगा sir. S minus B this minus this 55 आएगा sir. S minus C this minus this 6 आएगा सर, ठीक है, ओके। चलो अंडर रूट ये होगा sir 6 into eleven into five into fifty five is five into eleven into six, ठीक है भाई। जल्दी से जो डबल डबल आ रहे हो उनको बाहर फेंक दो। 6 और 6 पेयर बना के बाहर आ जाएगा, 11 और 11 पेयर बना के बाहर आ जाएगा, 5 और 5 पेयर बना के बाहर आ जाएगा। <coughs> सर ये आ गया एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल, ठीक है, ये एरिया आ गया। अच्छा ये ट्रायंगल का एरिया, ये भी एरिया, तो सर एक काम कर सकते हैं ना अपन, क्या काम कर सकते हैं भाई, देखो एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल जो हमने पहले इसी ट्रायंगल का एरिया निकाला सर, वो तो ये आ रहा था हाफ इंटू बेस मतलब इंटू इलेवन इंटू हाइट, हाइट मतलब एडी, और यही तो अपन को निकालना है एल्टीट्यूड एडी। पर सर एरिया तो अपन ने herons formula से ये निकाल लिया, six into eleven into five. अब आप ये मत कहना कि सर मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया, अरे कर दो भाई, तुम्हारी इच्छा है। One upon two into eleven into AD, और एडी ही हमको निकालनी है। इलेवन से इलेवन कट गया, टू उधर चला गया, फाइव सिक्स थर्टी, थर्टी टू सिक्सटी। बेटा सिक्सटी मीटर एडी की हाइट आ गई और यही हमको ऐसे निकालनी पड़ेगी, ठीक है। सो दिस इज इट, ये अपना कंप्लीट हो गया, ठीक है। जल्दी से देख लो बेटा। चलो भाई यहां पर खत्म करते हैं अपन इस सेशन को। आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको ये सेशन बढ़िया लगा होगा, herons formula का introduction. तो भाई आगे मिलेंगे जल्दी से दूसरे सेशन में। आप हमारी वेबसाइट से भी पढ़ाई कर सकते हो, W W W dot magnet brains dot com. आप हमारा ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हो, magnet brains सर्च करना प्ले स्टोर पे, आप मिल जाएगा। ठीक है दोस्त, जल्दी चलते हैं अब नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.